प्रेदर्सकों हमारे स्रीमन नाराणी जोती सस्थान में आपका स्वागत है आज हम आपके लेका रहे हैं मई 2021 में कन्या रास वालों के लिए कैसा रहेगा है पूरा महिना पहले हम आपको बताते हैं कि ग्रहों की स्थिति क्या होगी और उसका फल क्या मिलेगा इससे पहले इ करते हैं कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है अगर आपने नहीं किया है तो कर लिजिए और ज्यादा ज्यादा लोगों तक शेयर किजिए इस महीने साथ मई को बरूतिनेकासी का व्रत होगा चौदा मई को अच्छाय तरतिया परूसराम जैनती और इस दिन कुम महापरो का साही अशनान हरिद्वार में होगा बीस मही को स्री बंगला मुखी जैनती बाइस मही को स्री मोहनेकासी का व्रत पचीस मही को नर सिंग जैनती और चबिस मही को बुद्ध की पुडिमा है प्रेया दर्सकों इस माई ने 20 माई को उसरी बंगला मुखी जियनती है इस दिन अगर आपका कोई मुकदमा चल रहा है आप सत्र से परसान है आप नोकरी त्याद में आपको बाधाए टेंसन चल रही है तो ऐसे में इस दिन आप ब्रत रहिए और पीला कपड़ा पहनिए हल्दी की माला पर बंगला मुखी का जब करिए कम से कम 21 माला घी का दिपक जला करके उस दिन हल्दी का सेवन जादा करिए तो आपको सफलता मिलेगी है इस दिन ऐसा आपको करना चाहिए हम आपको बताते हैं कि कन्या रासवालों के लिए पूरा महीना ग्रहों की इस्तिति क्या रहेगी और क्या होगा इसका फल प्रेदर्सकों इस महीने आपकी रास के मालिक बुद्ध भागयस्तान पर है सुक्रे के साथ बैठे हुए हैं जो आपका भागय साथ देगा धर्म कारियों में आपकी प्रभित्ति बनी रहेगी और भागय बराबर साथ देता रहेगा इस महीने आपको मित्रों से या भाईयों से भी लाव वहने की संभावना बन सकती हैं या आप अपने की हुए कारेों से सफल हो सकते हैं, अगर आप कोई बहुत दिन से कारे कर रहे हैं नहीं हो रहा है ते आप महिने आपके लिए बहुत लखी होगा, इसमें आप कर सकते हैं, इस महिने में दसम अस्थान में मंगल दिकबली होकर वैठे हुए हैं, जो कि आपको मित्रों से अनबन के संभावनाय बन सकती हैं, लेकिन फिर भी लाब होगा, इस महिने पंचम अस्थान पर सनी बैठे हुए हैं, संतान को लेकर आपको चिंतित रह सकते हैं, लेकिन अगर आपको परिछा के त्यारी कर रहे हैं, तो आपको लाब होगा, संतान आपकी अगर क अच्छानक आपको दिक डाल सकते हैं, लेकिन विजय अंत में आपको ही मिलेगा, ग्रिस्वति की पांच विद्रिष्टी, पद प्रतिष्ठा नोकरी पर होने के अजसे, आपको इन चेत्रों से सफलता मिलेगा, लाब होगा, और समाज में प्रतिष्ठा बनी रहेगे, विद में सोर्य उचके हैं, जो थोड़ा सा आपको कभी-कभी क्रोथ की अधिक्ता दे सकते हैं, कुटुम को ले करके परसानी आपको आ सकती है, इसलिए थोड़ा सा कोई सी जल्दी बाजीम न करें, तो ज्यादा अच्छा होगा, समाज में आपकी प्रतिष्ठा रहेगी, इस मह महिने सनी की तीसरी द्रिष्ठी पत्नी पर कभी-कभी पत्नी से भी आपको अन्बन की संभावनाय बन सकती है, या पत्नी की सारी पीड़ा स्वास्त में थोड़ी कमी आ सकती है, सनी की साथ में द्रिष्ठी आपके लाब पर होने के वज़से, लाब बराबर होता रहेगा, लेकिन कभी-कभी खर्च भी अधिक बढ़ जाएगा तीसे लिए थोड़ा सा आपको घबडाने के जुरुत नहीं है इस महिने लगे रहे और कोई भी अगर दिक्कत आती है तो इस महिने हम आपको अभी उपाय बताएंगे और पूरा महिना करिए तो आपको लाब गुता रहेगा इस महिने ब्रेस्वती आपके खर्ष्टम पर है जो की सत्र से सभलता दिलाएगा नावेद रिष्टी ब्रेस्वती की कुटुम पर है कुटुम की उन्नती कोई घर में आपके मांगलिक कृत बिवास आदी भी हो सकता है जिसमें खर्च अधिक होगा आपका अब हम आपको बताते हैं इस महिने में कैसा रहेगा पूरा महिना आपका स्वास्त इस महिने में स्वास्त ज़्याद तर आपका एकदम ठीक रहेगा बस नाग गला पेट का आपको भी से जरुप से ध्यान रखना है कुरोध और नेतर का भी ध्यान रखना है कुरोध से बचें और नेतर का ध्यान रखें धूप से भी बचना ची हम आपको बताते हैं इस महिने में कैसा रहेगा ब्यौसाए इस महिने में ब्यौसाए मीडियम रहेगा, न तो बहुत ही जादा अच्छा होगा, न जादा खराब रहेगा, मीडियम चलता रहेगा कोई अगर ब्योसाय आपको करना है, तो आप 15 मई के बाद करिए, तो ठीक रहेगा अब हम आपको बताते हैं कैसा रहेगा आपका दामपत्य, इस महिने में दामपत्य जोन बहुत अच्छा रहेगा हर पकार सबलता मिलेगी, पस कभी कभी पत्नी को सारी पीड़ा हो सकती है कैसा रहेगा आपका आय और ब्याय इस मई के महिने में आय और ब्याय आपका बराबर होगा जितना अंदनी होगी उतने खर्चा होगा इसलिए संतुलित इस मई का महिना आपका रहेगा हम आपको बताते हैं क्या उपाय करें इस महिने में जो कि आपका पूरा महिना अच्छा ढंग सेजा, इस महिने में प्रति दिन गणेश अथारस सिर्सका पार्ट करें, और गणेश जी को दुरुआ अगर चढ़ाते हैं, तो पूरा महिना बहुत अच्छे ढंग से आपका बीच जाएगा, प्रेदर्सकों, अब हम आपको तारी के आपके लिए सुभ रहेंगी, जो कोई भी अगर बड़ा कारे करने के लिए निर्ड़ा लेते हैं, इन तारीकों को करेंगे, तो सफलताएं की पूरी समभावना बन जाएंगे, इस महिने कन्या रासवालों के लिए 5, 6, 8, 15, 16, 17, 18, 26, 27, 27, ए तारीक आपके लिए बहुत विर्याम देते हैं, स्रीमन नारायन हमारे यहां वैदिक ब्राम्हनों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, करमकान, यग्य अनुस्ठान, विवाह, ग्रे प्रवेश, काल सर्पदोश, वह नव ग्रहों की पूजा आदी कराई जाती है, हमारे यहां सभी प्रकार के यंत्र, राशी रत्न कवच, जन्म प दुकावट, ग्रिकलेश, आर्थिक समस्या इत्यादी का समाधान किया जाता है।